इस बीच अगली कंपनी जरा स्क्रीन पर लेकर के आते हैं और वो है रेलवे क्षेत्र से जुड़ी हुई RVNL, जिस पर कि लगातार जो है ये इस समय फोकस जो है वो बना हुआ है। यहाँ पर कंपनी को महाराष्ट्र मेट्रो रेल कॉरपोरेशन की तरफ से कंपनी को एक नया ऑर्डर मिला है और आपको बता दें कि 270 करोड़ रुपए का ये जो ऑर्डर मिला है वो 10 एलिवेटेड मेट्रो स्टेशन के डेवलपमेंट के लिए मिला है। अगले 30 महीने में कंपनी को ये ऑर्डर जो है वो पूरा करना होगा और सितंबर महीने में ये एक अच्छी डेवलपमेंट आपको बता दें, सितंबर महीने में म्यूचुअल फंड की तरफ से कंपनी के 28 लाख शेयर जो है वो खरीदे गए हैं। और यही नहीं, घरेलू निवेशक तो खरीद ही रहे हैं, एफआईज ने भी लास्ट क्वार्टर में कंपनी के अंदर अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है। दूसरी तिमाही में एफआईज ने अपनी हिस्सेदारी तीन दशमलव एक तीन परसेंट से बढ़ाकर पाँच दशमलव शून्य पाँच फीसद की, यानी करीब करीब दो फीसद के आसपास का इजाफा जो है वो जो है RVNL के अंदर हुआ है एफआईज की हिस्सेदारी में। कंपनी के शेयर में आज सुबह से मोमेंटम बना हुआ है और जब हमने ये खबर बनाई थी तब ये छः परसेंट के आसपास ऊपर था, लेकिन अब ऊपरी स्तरों से काफ़ी तेज़ी से फिसला है और अब पौने दो परसेंट ऊपर रह गया है, मात्र चार सौ सतासी, चार सौ अठासी का लेवल देखने को मिल रहा है। RVNL सर, क्या टिप्पणी रहेगी आपकी और ओवरऑल रेलवे पैक पे क्या नजरिया है आपका?
देखिए RVNL जैसा अभी हम थोड़ी देर पहले बात कर रहे थे कि RVNL एक बढ़िया कंपनी है जिसको मैं फॉलो कर रहा हूँ रेलवे में एटलीस्ट, और प्राय दो कंपनियां हैं जहां रेलवे की, आईआरसीटीसी और RVNL, ये दो कंपनियां मुझे अच्छी लगती हैं। और RVNL, लेकिन चूंकि मैंने कहा कि RVNL को आप रडार में रखें, अभी लेने की ज़रूरत नहीं है आपको, क्योंकि मार्केट स्टिल अंडर करेक्शन है, अभी तक कोई चीज़ ऐसे सिम्टम्स नहीं दिख रहे हैं मार्केट में कि करेक्शन ओवर हो चुका है। और ये भी स्टॉक, पर्टिकुलर स्टॉक भी करेक्शन में है, तो वेट करें, निचले स्तरों पर ज़रूर आपको रखना चाहिए, क्योंकि इन स्तरों पर अगर आप देखें तो 70 के ऊपर के पी हैं, तो थोड़ा अवॉइड करें, लेकिन निचले स्तरों पर ज़रूर ध्यान रखना चाहिए।